दोस्तों, रेल विकास निगम लिमिटेड यानी rvnl की बात करें तो स्टॉक ने लोगों को मालामाल कर दिया है, बहुत ही ज़बरदस्त रिटर्न दिया और दो बार इसने दौड़ लगाई है। एक बार बजट के पहले आप देख सकते हो कि 33 का जो स्टॉक था वो 84 तक चला गया, बहुत ही शानदार रिटर्न दिया। उसके बाद में स्टॉक में फिर करेक्शन आया, काफ़ी समय तक लोगों को परेशानी होती कि स्टॉक दौड़ क्यों नहीं रहा है। 64 तक इसने लो बनाया, लेकिन दूसरी बार जब दौड़ा तो ये 110 को क्रॉस कर गया और बहुत ही ज़बरदस्त रिटर्न दिया। लेकिन अभी क्या ये स्टॉक 4 डिजिट में भी जा सकता है या फिर वापस 2 डिजिट में आएगा? तो यहाँ पे बहुत सारी अपडेट है। क्या मार्केट एक्सपर्ट कह रहे हैं स्टॉक को लेकर, और रेल विकास निगम लिमिटेड की अगर जिस तरह से ऑर्डर बुक मजबूत है, हर 4 दिन के बाद इनको एक ऑर्डर मिल रहा है, तो क्या वाकई में ये स्टॉक एक रॉकेट बनने वाला है? तो इस सारी बातें समझेंगे इस वीडियो के माध्यम से। दूसरी तरफ irfc की बात करें यानी Indian railway finance corporation limited की अगर हम बात करें तो ये रेलवे को फाइनेंस प्रोवाइड करती है, चाहे कोंकण रेलवे हो या फिर रेलटेल हो या फिर या फिर रेल विकास निगम लिमिटेड, सबको ये फंड प्रोवाइड करती है। और जो सबसे बड़ी बात है यह है कि कंपनी का बिजनेस मॉडल काफ़ी अच्छा है, यूनिक मॉडल है। ये किसी प्रकार का इनको टैक्स पे नहीं करना पड़ता है, गवर्नमेंट को टैक्स से राहत दी गई है। इसके अलावा जो भी ये कर्ज रेलवे को देती है उसकी गारंटी भी सरकार लेती है। बहुत ही शानदार इसका मॉडल है और लगातार प्रॉफिट मेकिंग कंपनी बनी हुई है। क्या इस समय इन्वेस्टमेंट करना चाहिए? क्योंकि ये स्टॉक भी बजट के पहले तो बहुत ज़बरदस्त दौड़ा, लेकिन इस बार इतनी खास इसने दौड़ नहीं लगाई। क्या ये 3 डिजिट में जा सकता है जिस तरह से rvnl गया? क्योंकि अभी भी ये अपनी बुक वैल्यू से नीचे है। इन सारी बातों को समझेंगे इस वीडियो के माध्यम से। दूसरी तरफ motherson sumi बहुत ही ज़बरदस्त कंपनी है जो लगातार बोनस देती है। इसका बोनस का ट्रैक रिकॉर्ड बहुत अच्छा है और कंपनी की परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छी है। क्या इस समय इन्वेस्टमेंट करना चाहिए? इन सारी बातों को समझेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले rvnl की बात करें, स्टॉक की क्लोजिंग 107 पर रही, जहाँ पे 3.83% की हमें तेजी देखने को मिली। इंट्राडे में 111 तक स्टॉक जाके आ चुका है। अब यहाँ पे देख सकते हो ये जो पीएसयू शेयर है उन्होंने काफ़ी शानदार दौड़ लगाई, करीब 56% दौड़े पिछले एक महीने में। rvnl ने करीब 50% की ज़बरदस्त रिटर्न दिया पिछले एक महीने में। और अगर Indian railway finance corporation limited irfc की बात करें तो irfc ने भी 20% का ज़बरदस्त रिटर्न दिया है और इरकॉन इंटरनेशनल ने करीब 32.68% का ज़बरदस्त रिटर्न दिया है। तो जो मार्केट एक्सपर्ट है उनका कहना है कि रेलवे के लिए जिस बार इस बार बजट में बहुत सारी अनाउंसमेंट हुई है, बजट बढ़ाया गया है। इसके अलावा जिस तरह से इनकी ऑर्डर बुक मजबूत है, इसकी वजह से स्टॉक की प्राइस बढ़ रही है। तो यहाँ पे देख सकते हो आनंद टंडन जो इंडिपेंडेंट एनालिस्ट है उनका कहना है कि जिस तरह से 2.5 लाख रुपीस का बड़ा बजट की अनाउंसमेंट हुई है उसकी वजह से भी यहाँ पे लगातार तेजी का वातावरण बना और बहुत सारे जो ऑर्डर इस समय पाइपलाइन में है।
टेक्निकल एनालिस्ट है, उनका कहना है कि rvnl आने वाले समय यानी छः महीने में ये डेढ़ सौ को टच कर सकता है। दूसरी तरफ जीसीएल सिक्योरिटीज के तरफ से रवि सिंगल का कहना है कि एक तरह से देखिए उसने सेवेंटी सेवन का जो रजिस्टेंस है उसको ब्रेकआउट दिया है और आने वाले समय देखें तो इसमें एक तेजी का दौर शुरू होगा, यानी 188 जा सकता है छः महीने के अंदर, यानी स्टॉक में अभी दौड़ बाकी है। स्टॉप लॉस आपको 75 लगा के इसमें चलना है, तो ये आने वाले समय आपको मालामाल कर सकता है। सबसे जो अच्छी बात है पीएसयू स्टॉक की कि यहाँ पे अच्छा खासा डिविडेंड भी मिलता है, लगातार अच्छे डिविडेंड की वजह से इसका बेनिफिट हमें एक्स्ट्रा मिल जाता है। दूसरी तरफ देखें तो स्वस्तिका इन्वेस्टमार्ट के संतोष मीणा का कहना है कि इस समय irfc का जो स्टॉक है वो भी काफ़ी बुलिश लग रहा है, लेकिन rvnl काफ़ी तेज़ी से अभी भी जा सकता है। उनके हिसाब से 120 का टारगेट तो बहुत जल्द देखने को मिल सकता है, तो 99 के स्टॉप लॉस के साथ में खरीदारी की सलाह दी जा रही है। तो जो भी मार्केट एक्सपर्ट है वो इस समय दोनों स्टॉक को लेकर काफ़ी बुलिश है और स्पेशली rvnl तो बहुत तेज़ी से दौड़ रहा है, क्योंकि हमने देखा है, कल भी हमने डिस्कस किया था वीडियो में कि इसकी ऑर्डर बुक मजबूत है, लगातार इनको ऑर्डर मिल रहे हैं। मेट्रो के बहुत सारे प्रोजेक्ट है जो ये कर रही है कंपनी, हाईवेज़ के प्रोजेक्ट कर रही है। अब यहाँ पे इसकी अगर रेटिंग भी देखें तो बहुत बेहतर है, मास्टर रेटिंग फाइव स्टार में से टू स्टार की रेटिंग है जो एवरेज है, लेकिन ईपीएस स्ट्रेंथ की फाइव स्टार में से फाइव स्टार की रेटिंग है। इसकी बायर डिमांड फाइव स्टार में से फाइव स्टार की रेटिंग निकल के आ रही है। इसकी प्राइस स्ट्रेंथ भी फाइव स्टार में से फाइव स्टार की रेटिंग है और ग्रुप रैंक में भी फाइव स्टार में से फोर स्टार की रेटिंग है, यानी इसकी रेटिंग बहुत ज़बरदस्त है। अब हम चलते हैं irfc की तरफ। थर्टी वन पॉइंट सेवन फाइव पर क्लोजिंग थी, पॉइंट नाइन फाइव परसेंट की तेजी के साथ में। अब यहाँ पे एक बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। देख सकते हो कि रेलवे ने इस बार एक बड़ा माइलस्टोन अचीवमेंट किया है। पहली बार इंडिया के अंदर केबल ब्रिज बनाया गया, यानी केबल के सारे ट्रेन के लिए ब्रिज बनाया गया। ये पहली बार हुआ है, क्योंकि आपको पता होगा कि बहुत सारा वाइब्रेशन है जब ट्रेन चलती है तो, और उसको एक केबल ब्रिज के माध्यम से उस ट्रेन को गुजारना बहुत बड़ी एक तरह से देखें तो ये एक, एक चैलेंज था, लेकिन उसको पूरा किया गया। तो इस मौके पे देखें तो हमारे रेलवे मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव की तरफ से कहा गया है कि आपने एक बड़ा अचीवमेंट किया, इसका वीडियो भी शेयर किया गया। ये करीब 653 किलोमीटर का जो ब्रिज है और आप देख सकते हो कि इस ब्रिज के माध्यम से आने वाले समय इस पर रेल गुजरेगी। तो ये अंजी घाट जो जम्मू कश्मीर में है, इसके ऊपर एक तो ब्रिज बनाया गया है और ये काफ़ी बड़ा सपना है जो पूरा किया गया है। तो इस केबल ब्रिज के माध्यम से अब ट्रेन गुजरेगी। इस केबल ब्रिज की हाइट की बात थ्री हंड्रेड थर्टी वन मीटर्स की इसकी हाइट है और ये रिवर के ऊपर बनाया गया है। इस प्रोजेक्ट को पूरा करने में करीब थर्टी सेवन थाउजेंड रुपीज़ का खर्च आया है, जो इस साल तक ये कंप्लीट हो जाएगा प्रोजेक्ट। तो यहाँ पे देख सकते हो कि लगातार फाइनेंस प्रोवाइड किया जाता है irfc की तरफ से और इस वजह से ऐसे बड़े प्रोजेक्ट तैयार हो जाते हैं। अब अगर हम irfc के रिजल्ट को देखें तो लगातार हर साल बहुत ही बेहतर आंकड़े निकल के आ रहे हैं। 2019 में देख सकते हो इनका eleven point one three thousand rupees का टोटल रिवेन्यू था और two point two five thousand rupees का इनका प्रॉफिट था, जो 2022 आते थे बढ़ के twenty point three zero thousand rupees तक इनका रिवेन्यू पहुंच चुका है, यानी लगभग दुगना हो चुका है रिवेन्यू और प्रॉफिट six point zero nine thousand rupees तक पहुंच गया, यानी प्रॉफिट 3 गुना बढ़ चुका है। बहुत ही बेहतर रिजल्ट है और ऐसे में आपको एक नजरिया लॉन्ग टर्म का लेकर निवेश इसमें करना चाहिए। ये आने वाले समय आपको डेफिनेटली अच्छा रिटर्न दे सकता है और ऑलरेडी लगातार अच्छा डिविडेंड कंपनी ऑलरेडी दे रही है।
अब हम चलते हैं संवर्धन मदरसन इंटरनेशनल की तरफ। 73.55 क्लोजिंग थी, 1.45% की हमें तेजी देखने को मिली। क्वार्टर थ्री की बात तो बहुत ही बेहतर रिजल्ट था। Revenue twenty point two three thousand crore का निकल कर आया, जहाँ पे ninety six point nine four percent की ईयर ऑन बेसिस पे हमें वृद्धि देखने को मिली। नेट इनकम 453 करोड़ के आसपास रही, जहाँ पे 85.22% की ईयर ऑन बेसिस पे हमें बढ़त देखने को मिली। और नेट प्रॉफिट मार्जिन 2.24% के आसपास रहा, जहाँ पे 45% की ईयर ऑन बेसिस पे बढ़त देखने को मिली। तो बहुत ही बेहतर था क्वार्टर थ्री का रिजल्ट। अब कंपनी का ट्रैक रिकॉर्ड देखें तो कंपनी लगातार बहुत ही शानदार बोनस दे रही है। 1997 में वन टू के रेशो में बोनस दिया, फिर 2000 में वन टू के रेशो में बोनस दिया, उसके बाद में 2005 में फिर से वन टू के रेशो में बोनस दिया, फिर 2007 में वन टू के रेशो में बोनस मिला, 2012 में वन टू के रेशो में बोनस दिया और फिर 2013 में भी वन टू के रेशो में बोनस दिया। और 2015 की बात करें तो यहाँ पर भी वन टू के रेशो में कंपनी ने बोनस दिया, 2017 में भी वन टू के रेशो में आपको बोनस मिलता हुआ दिखाई देगा। और फिर 2018 यानी लगातार दो साल वन टू के रेशो में बोनस दिया और इसके बाद 2022 में भी वन टू के रेशो में कंपनी ने बोनस दिया। और 2023 में भी संभावना बन रही है कि कंपनी बोनस दे, क्योंकि इसका ट्रैक रिकॉर्ड बहुत अच्छा है। ऐसे स्टॉक में तो इन्वेस्टमेंट करना चाहिए जो लगभग हर दो साल के बाद या फिर हर साल बोनस दे रही हो कंपनी। अब यहाँ पे अगर हम देखें इसकी प्रमोटर होल्डिंग तो आपको दिखाई देगा कि 64.77% प्रमोटर की होल्डिंग है जो काफ़ी अच्छी है। गिरवी शेयर थे जो काफ़ी कम किए गए, इसमें 1.18% के शेयर गिरवी है। बात अगर एफआई की करें तो मार्च 2022 में उनकी 9.81% की होल्डिंग थी, जो मार्च 2023 में बढ़ के 10.87% हुई। तो एफआई ने अपनी होल्डिंग को बढ़ा दिया। डीआई की बात करें तो मार्च 2022 में उनकी 10.51% की होल्डिंग थी, जो मार्च 2023 में 14.80% पहुंच गई। तो डीआई ने भी अपनी होल्डिंग को बढ़ाया, यानी एफआई हो या डीआई जम के खरीदारी करे इस समय संवर्धन मदरसन इंटरनेशनल में। सिर्फ जनरल पब्लिक की होल्डिंग कम हो रही है। आप देख सकते हो मार्च 2022 में 11.53% के आसपास होल्डिंग थी, जो मार्च 2023 में घट के 9.55% होगी। तो ये बिल्कुल बहुत ही अच्छा इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न है और इसमें इन्वेस्टमेंट आपको करना जरूर चाहिए। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बारे ले लें या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.